हेलो डियर स्टुडेंट कैसे हैं आप सभी आसा करता हूं बड़े अच्छी होंगे और आज टाइम एंब वक के बाद हम दुबारा से एक नए सेशन में आ गए हैं जो उसी का ही एक पार्ट माल लीजिए जिसमें आज हम जिकर करेंगे जिसमें आज हम बाते करेंगे कौन से कौन से देखिए जड़ा चेप्र का नाम है वर्क एंड वेजिए जैनि कि आज हम बात करेंगे कि कोई व्यक्ति अगर काम करता है और करने के बाद उससे कितना वेतन दिया जाए उसके उससे कितनी सल न दी जाए क्या उसका मजदूरी होती है क्या उसकी मेहनताना होगा उस बात करने वाले हैं और इन सभी बातों से पहले हमें क्या जानना होगा सर हमें जाननी होगी वो बाते जो इस चाप्टर को बनाएगी, जो इस चाप्टर को समझाने में हमें, समझने में हमें help करेगी, आज सबसे पहले उसी के बारे में बात करेगी, तो हम बात कर रहे हैं क्या, सबसे पहले हमने बात समझेगी, हमारे दो-तीन चीज़े हैं जो काम आने वाले हैं ध्यान से दिखें कौन-कौन सी एक हमें पता है एक है वर्क ठीक है वर्क के बाद पिरम रेखा इसमें एक है TIME एक है इसमें वैजिज में मतलब कि कोई व्यक्ति कितना कारिया करेगा ठीक है उसे कितना समय लगेगा काम को करने में ठीक है और उसका वेतन क्या होगा या आप कह सकते हैं कि उसके मज़दूरी कितनी बने इन सभी के बारे में हमें बात करनी है अब एक बात यहां पर स्टार करके आप दरूर लिखेंगे ये बात बहुत जादा दरूरी है क्या बात समझना पूरे चक्टर के अंदर सबसे में जो बात समझनी है आपको वो ये समझनी है किसी भी वियक्ति को जो भी सेलरी दी जाएंगे वो उसके उस त्हाइफ पर दे जाएंगे, जितना उसका काम काा, आप समझे बात को, माने जिए कोई काम कर तो, माननो ये उतने ही तो पैसे देंगे, माननो मैंने जीए तो पैसेом का किया है, तो यह जो आपको इस टाल अगर बात लिखनी है वो यह करनी है कि किसी भी व्यक्ति को »vazes", यनि कि मतदूरी कह लिजिये ऑप कह सकते हैं वेतन कह लिजिये महिनता나 कह लिजिये जो उसके पैसे दिये जाएंगे उसको वो किसा आधार पर दिये जाएंगे किये गए कारिय के आधार पर किये गए कारिय के आधार पर मतलब कोई भी व्यक्ति जितना कारिय करेगा उसको उतना ही क्या मिलेगा उतने ही पैसा मिलेगा तो based on work done या based on work किसी विव्यक्ति के द्वारा किये गए कारिय की आधार पर उसे पैसे दिये गए अब देखो अब एक बात हम यह बात और समझ में आती है कि जो work है वो कोई भी व्यक्ति की साधार पर करता है work work directly proportional होता है किसके efficiency के मतलब जो किया गया कारिय होगा जो work done होगा जो भी work done होगा जो work done होगा वो directly proportional होगा efficiency के किसके परपोर्सनल होगा efficiency के परपोर्सनल होगा यहां से बात तो आपको यह बात याद रखनी है सर या तो पैसे दे लीजिए आप किसके आदार पर उनको पैसे दीजिए सर या तो efficiency के आदार पर और अगर efficiency नहीं दे रहे हैं तो जितना उन्होंने काम किया है उसके आदार पर दीजिए यह main बात है ठीक है जितना उन्होंने काम किया उतने आदार पर यह efficiency के आदार पर म फ़ब चूटे सा आपको एक्जाम्पल लेकर चलता हूं। जिसे की आप बात को ख Almost की सबसे पहले कॉश्ण देखको कैबो कॉश्ण में लिख रहा है मेरी आवाज आ रही है बिलक्ल म een कुछमें और B किसी बी व्लक्त को 15binे हैं सकते हैं ठीक है क्या वो लगया कोशन में ए और बी किसी भी वाप को 15 डेज में कर सकते हैं ठीक है जी कोई बाद नहीं है सब की टुका कॉंट्राक्ट एक कॉंट्राक्ट लेते हैं वो 72,000 के में दोनों ने एक कॉंट्राक्ट लिया जो कि 72,000 का था उन्हों का कि what is the share of A तो आप ये बताईए एक शेयर क्या होगा और हमारे पास चार आप्शन दिये गई हैं इन में से एक आंसर होगा कर ना हगा हमने का सर सबसे पहले आप इनके efficiency कितना एक उनके efficiency है और किसने कितने कितना काम किया यह नी करेंगे किया, इय है कितने वे कर रहा है है 15 के अंदर गार। एक कितने ले रहा है न का क्वेंटने कहँे। है किशने लेंगे हैं क हम लोकुंदे चाहिए अगर यहां के-लिए रहे तो हम क्या करेंगे अब हम लेकिकिन इनका एलसीम 15 और 20 सिंटने ब है मैंने आपको शिखाई है बाते शिखाई हैं और सिखाई हुई बाते भूली नहीं जाती पता था न बात देखे। पढ़ने में चीखने में फर्क होता है। जो चीजे पढ़ी जाती है वो बूली जाएगी। लेकिन जो चीजे चीखी जाती है आप यकीन मानी कभी neखू सकते है। और आपको इस बात का मैं दावा कर रहा हूं कि यहां बाते सिखाई जाएगी, पढ़ाई नहीं जाएगी, सिखाई जाएगी, एक सीखने में और पढ़ने में फर्फ होगा, सीखते हैं बातों को, हमने का यह कर रहा है, 15 जिनों में किसी वर्क को कम्लीट, बी उसी वर्क को 20 में कम्लीट करते हैं, सर यह तो प्रोसिस वैसा ही हो गए, जैसे पुराना किया था, LCM ले लिए, सर हमने कितना बन गया, सर LCM, 60, अब सर हम क्या काम करेंगे, हम यह करेंगे, इनकी efficiency चेक करेंगे, हमने देखा इनकी efficiency कितनी है, इनकी efficiency यहां से आई 4, यहां से कितनी आई, 3 इनकी, ठीक है, यहां से कितनी-कितनी efficiency आगे, इतनी आगे, अब देखो, कुछ चीजी है, हमें conceptual समझेंगे, कुछ चीजी हमें यह समझनी है, कि आप डारेक टाम करेंगे, पहले मैं आप conceptual समझा देता हूं, ठीक है, conceptual में हमने बात देखी, हम यह कह रहे हैं, कि यहां से चार, इसे नहीं हम दूसरे मा करसा लिख लेते हैं, यह यह वाला है, सर, एक efficiency कितनी बनी, चार, एक efficiency कितनी बनती है, सर, चार, ठीक है, अगर एक efficiency चार बनी, सर, बेक efficiency कितनी बनी, दोनों ने, कितने टाइम, बीच में कोई छोड़के तो नहीं जा रहा है, कि काम एक दिन बाद छोड़के चल लगया, दो दिन बाद छोड़के चल लगया, चार दिन बाद छोड़के चल लगया, अगर ऐसा नहीं होता, ज्यान से समझेए, अगर कोई व्यक्ती बीच में काम को छोड़कर नहीं जा रहा है, आने जाने का case नहीं है, बीच में आने जाने क केस नहीं है कि एक व्यक्ति दो दिन बाद छोड़ा चला गया तीन दिन बाद आ गया चार दिन बाद आ गया तब आप टाइम क्या लेंगे टाइम या पर तो टाइम कहेंगे सर एक और एक लेंगे रेशियो में हमने डारेक्ट मल्टिप्लाई कर देंगी चाकि हमने इसकी multiply करने के बाद कितना है तो इनको हम यह कह सकते हैं कि जब भी कोई व्यक्ति काम छोड़कर नहीं जाता बीच में तो जो रेशियो efficiency का होगा वो ही रेशियो उन में जो पैसे distribute करने हैं दोनों का रेशियो होगा इसलिए मैंने वहाँ पहले बात लिखे दी आपको कि जो work वाद बात हुक्ति बीच में छोड़कर नही जा रहा है कि रहोगी बात बोलते हैं सिर यह बात हमें तूनी यह दुबढ़ा से छून एका हिस्सा कितना है सर चार है का हिस्सा चीक है जी अगर चार बटे साथ मिलने किसका मिलता है यह रहा आप तो यहां से पुझे बताओ जब इसे और से calculate करोगे तो आपने का सर यहां से आजेगा 11,000 कितना हैगा सर 11,000 11 की multiply आप परोगे 4 के अंदर और कितना बन जाएगा सर 44,000 और यही हो जाएगा सर इसका answer क्या हो जाएगा यही हो जाएगा सर इसका answer ठीक है तो अब आप देखे ज़रा क्या बना answer हमारा? हमारा answer बना 44,000 option number C क्या answer है? option number C सर मज़ा आ गया लेकिन सर एक और तरह यह practice के लिए question सर मज़ा आ गया question समझ में आ गया बहुत अच्छे तरीके से एक और अब मैं आपसे एक बात यह कहना चाह रहा हूँ जब आपको यह question करना है था तब आपको नहीं है काम करना था क्या काम करना था सीधा इनकी efficiency ले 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 लें था तो यहां से आगे डारेक्ट यही करना था अगर डारेक्ट यह दे तो एका शेर क्या लिखते हैं यहां से चार बटे साथ इन्टू 77,000 और सीधा 44,000 लिख देते हैं और यह आंसर बन जाता है यह चीजे समझाने के लिए हैं यह कोनसेप्चुल चीजें जो चीजे सिखाने के लिए आगे काम अज़ीं इतना एकजान में नहीं करता है इतनी चीज़ें इस पींगें यह चीज़े का पाऊंगें बता दो आप मुझे तो सर फिर से सबाई कोशन चलो हम सर्दे साथ और चलते हैं अगर कोशन और चले तो शाय है क्वेशन हमारे नए और क्वेशन में क्या वाती है रही जार क्वेशन में कहा क्या का और भी है दो गुपलेट आप इस युंट और यहां तक टो बार ठीप आप मेंदबेस आप 14 और 10 दिन में से ने ने शीज है यह वैलू जीज है और b 극ली चलिए वैसे एकर जैसे ऐब सीकॐ हमने क्या सिकाए आप को आपने का सर आपने सिकाई यह बात लिखें पहले महिखेंद लिखिये 15 डेज इसद्ना प्रिफ्टिन डेज जेंगत है कितना बनेगा 15 और 10 कितना बनेगा 30 मज़ा आ रहा है बात को लेकर सही समझ में आ रहे है तो चलो तो फिर आ जो आ जो कितनी होगी यहां से काम छोड़कर नहीं जा रहा है एक दिन बाद दो दिन बाद को छोड़कर नहीं जा रहा है तो क्या करेंगे सिधा डिस्टिब्यूट कर नहीं तो बताओ जरा-share of B कितना होगा तो आप कहेंगे sir share of B जो होगा जो share of A लिखो पहले share of A कितना होगा तो share of A होगा 2 by 5 खिक है कितना होगा share of A 2 by 5 of 35,000 कितना होगा बोलो 5 कितना होगा इस से आपने केंसल आउट किया तो केंसल आउट करने यहां पर कितना गया साथ हजार साथ की मल्टिप्लाई यहां पर करेंगे तो फॉर्टीन थाउज़न आज है यह तो एक शेर है अब अगर हमें निकालना हूँ सर आपना मुझे पिता तो बी का शेर कितना होगा तो आप लिखेंगे शेर ऑफ बी कितना होगा इससे आपने फिर से कंसल आउट किया सेवन की मल्टिप्लाई यहां पर की तो कितना आया था इस कोशन का आंसर कितना आया 21,000 देखेंगे 9,000 दस्ट 15 आञा कि मिखें थीमें टीज़ में थीम कि गशन का सब्सक्राइब तो मैं कि इस में इतना होजा और इतना इतना इसका शेर इतना इसका इतना इसका इतना इसका शेर इतना किशक्आ कि कव करए भीबात यह option यहाँ पर इसमें जो है आप इस option को change कर लीजिए एक को B का share कुछा ना हमारे पास B का share कितना है इसे change कर लीजिए यह वाले बात को और इसे change करके कितना हो जाएगा इसे आप कर लेंगे यह हो जाएगा sir 1 ठीक है तो हमारा हो जाएगा option number ये option number c कौन सा हो जायगा option number C is a correct answer clear आगे चलते यह question लोगो करो कि क्या है question नया हमारे लिए क्या नहीं है नहीं question पर चलते हैं नया question नया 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 ये रहा नया question चलिए बताईए क्या होगी नए कुश्चन की बात ही देखो ज़रा ओके हाँ यह नए कुश्चन पढ़ो बोलो पढ़िए ज़रा क्या नए कुश्चन फिर देखते हैं पढ़ा आप लोगर ने कुश्चन क्या है उसने का दो परसेट एक का नाम है रशी का और एक का नाम है रश्मी एक का नाम रश्मी जो है वो फाइफ डेज में किसी भी वक को कंप्लेट करती है Як करें और एक साथ काम करते हैं और उनको इस चीज के लिए मैं इनताना कितना मिलता है तो इसमें यह पूछा है कि रशीका का शेर कितना है और और अप्शन हमारे सामने है यह रशीका का शेर बिल्कुल सेम प्रोसेस ऐसा ही है कुई नहीं बात नहीं है आपको बात बताए गई है वैसे ही करेंगे कैसे करेंगे देखो चरए हमने कहा है प्राइम नंबर पर 35 तो यहां 7 आजाएगा और यहां 5 हम नहीं कहाँ एक अशियर निकालओ तो यह नहीं यह नाम जो है यह नाम है एक का नाम क्या है तो आपको क्या नाम है एक का नाम है रशीका और एक का नाम क्या है रश्मी एक का नाम रशीका एक का नाम रश्मी तो जो रशीका है प्रशीखा इसका शेयर कटना होगा रशीघा होगा तीम सड मेद रिष है अपाून ऑपॉन दोनहों का सम पांच आप किसका मिलेगा जो तोटल कॉंट्रेक्ट्ट था टूटल ऑस कीथे cancer E o तो आप यहां से कह सकते हैं कितने मिलेंगे दो 244 रुपे का था सच पूरा कॉंट्रेक्ट तो उसे सर्ट कितने मिलेंगे 100 रुप अब बता दो जब्सक्त देखकर क्या है बोलो ऑप्छन में आपने कहा सर देखिए 600 घ्र्ट एंट 140 घ्र संब्सक्ता है बताओ हमसे पूछा है रसी का कशने का कूंग कितने मिल रहे है सुनें यहां जो चीजे बताई जा रही है जो यह चीजे हम कर रहे हैं इन चीजों में आप यह समझेए कि आपको एक question मिलेगा है मिलेगा इसके जैसा ठीक है एक question आपको almost इसके जैसा मिलता ही है work and wages पर time and work में work and wages जरूर आथा है अब मैं छोटी सी इंफॉर्मेशन में आप लोगों यहां बताता चलों क्या है वह इंफॉर्मेशन वह इंफॉर्मेशन यह है कि जो टाइम एंड वर्क है टाइम एंड वर्क इसी के साथ आता है वर्क एंड वेजिज और इनहीं के जैसा ही मतलब टाइम एंड वर्क के जैसा ही चाक्रा आता है फाइप एंड शिस्टरार कौन आता है यह तीनोंगे तीनों एक फ्रेम के चर्ट और इस में हम और यह करा चुका हूँ आप पहेंगे हाजी सर आपने यह सीरीज में यह चेप्टर करा दिया हम इस चेप्टर पर हैं अभी बिल्कुल यह तो चलिए रहा है और कोशित रहेगी यह जादा बड़ा चेप्टर नहीं है कोशित रहेगी कि आज की सिंगल वीडियो में अम इसे कंप इन कोशनमें में क्या देखा तो प्यारे पचो आपने इन में यह देखा जैसे तैंम वांक में हम में लगा रहाँ है और अप लोग यह बात कहना चाहँ आप इमन को बहुत अच्छे से पढ़ लो भूज चे पड़ो ठीक लागा पड़ो जितनी पड़ा ही मैंने बाते वो सारी पड़ो पड़ने के बाद उसके practice करो और फिर practice करने के बाद जब मैं आपको पाइपन सिस्टन कराओंगा ना तो पाइपन सिस्टन यकीन मानो आपको इतना असाल लगेगा आप पर रहलुआ है तो क्या होगा इस से दाप आरांग से बिलकुल और ऐम ही हो जाने कोशन इसके दो ऐसे तो यह लेखे जब आपने यह पढ़ा यह पढ़ा और यह पढ़ने क के वाद आप कहा देंगे सर लियाओ कोशिं कहीं से पर यह लियाओ हमें कोईनिक्तν हम तो सर माहिर हो गए है हमारे दिपक सर ने सिखा दी यह सारी बाते और ये of हे लिए और इसी के लिए ही हम आपकी सारी में साथ मेरी टीम मैं और हमारी पूरे टीम के मेंबर एक एक जुटे हुए हैं आपको पॉलिस दिलवाने के लिए और दिलवा करवाने के चलिए इसी सीरीज में फिर हम आगे चलते हैं क्वेशन को क्या है हमारे लिए नया क्वेशन तो देखो जर्रा देखो क्या है क्वेशन में पाड़िगा, sir question में यह का गया है कि सुमित है और अमित है एक व्यक्ति है सुमित और एक अमित वह 7200 का एक contract लेते हैं लेया उन्होंने, सुमित जब अकेला काम करता है, तो वह 5 days में complete कर लेता है जबकि अमित जब अकेला काम करता है तो dear student वो four days में complete कर लेता है तो उसने पूछा है कि दोनों गर एक साथ काम करें अगर दोनों देखो question में बदल दीना पाते हैं लावा吧 जाए क्या उसने पूछह कि जो पैसे सुमीत को मिलेंगे जो पैसे अमित को मिलेंगे उन दोनों में क्ye difference आ knew वे करेंगे जो पैसे मिलने जो पैसे अमित को मिलने काुछ नहीं सत्थ मेसे आपने वयका करेंगे कोई नहीं बात नहीं होगी जो अमें तिक परेशन करेंगे अगर नहीं बात है तो देख लो सथ आपने बताया सर आपने इस यह कोण है आमित का कितना है अब हम लेंगे सर क्या LCM बोलते चलो यह तुस्ति सी रहता ना बेलकुल नहीं एक्टिव रहो एक्टिव बोलो आपने का सर LCM कितना आएगा सर 20 अगर LCM 20 आएगा सर तो हम क्या करेंगे हम यह करेंगे इनकी निकालेंगे कोई व्यक्ति बीच में छोड़कर नहीं जा रहा तो पैसे उसको इसी आदार पर मिलेंगे एको देखना पहले समझ लो पहले मां आपको यह समझाता हूं कि एको जो पैसे मिलेंगे वह आप क्या कहेंगे एका जो एका शेयर होगा वो कितना होगा एका शेयर तो आपने का फो 9 हो गया in 2 इं चॉंके मिव टोल कितना है टोटल सेवंटीटू टोटल Catal एं सेवंटेसटीतू नोड़े बात तर endroit आट्सो शौ 32 तो इसका मतलब इसका शीर कीतना हो जाएगा останे सो जाएगा थीक है यहां तक आपने बताएं बात बिल्कुल सही है, A का शेर कुछता तो 32 था, ओके, ठीक है, हम इतनी बात मान रहे हैं, सर, पोई दिक्कत नहीं है, हम इतनी बात को मानने में, सर, आपकी, और हमने इतनी बात को बड़े अच्छे तरीके से गुणवत्ता के साथ बात को मान लिय ठीक है, आगे चलो, हमने का सर, बी का शेर बात को, तो आप कहेंगे, सर, बी का शेर वैसे ही होगा, जैसे अभी तक हम बात करते हैं, क्या बात करते हैं, हमने का सर, 5, 9, of, of, कितना of, 72, 7,200, चलो जी, मचा दो काटपीट, काटपीट आपने मचा ही, यहां से कितना आया, 800, नो अठे बात तक, 800, और 8 पंजे, 40, तो दोनों में कितना, इसका शेर कितना है, 4,000, इसका शेर कितना है, सर, इसका शेर है, 32,000, हमसे कोश्चन में क्या पूछा है, हमसे कोश्चन में पूछा है, सर, आप हमें, सर, यह बताओ, क्या पूछा है, हमसे कोश्चन में, सर, हमे में ये पोच्छा है कि आप हमें का डर्परंज कलू जोसे का fraction 아니면 नपर फिर्ट सैंट एयर शृण principle 樹ग दोनों को निकालने की जब्रती दोनों को निकालने लगी क्या जरती इसी को आसान कर देते हैं जब आप पैसे किसी को दे रही हो efficiency क्यादार पर तो सर efficiency का difference ले लो ना अगर आप सर ऐसे करेंगे तो देखना अब हमने क्या था हम ले लेते सर efficiency का उन दोनों की विजिंशी में कितने का difference है पांच माइनस चाट अपोन नाइन इंतो कितना इसकी कितनी इसकी कितनी दोनों का difference ले लिए था पांच माइनस का फूर अपोन नाइन कितने पैसे पर की सर बात बाती 72 पर की सर बात यहां से देखा हमने सर 800 और मल्टिप्लाई करेंगे सर 800 तो आएगा तब भी तो आपने खा सर यही बात तो है जो आप सिखा रही है इसी के यही तो बात की पैसे है किलियर है बात यही तो बात है सर यही यही जो चीज़ सीख रही है इसी यह नहीं करना था हमें इतनी बड़ी राम का है ठीक है क्या नहीं करना था हमें इस से बचना था और हमें केवल और केवल काम इस चीज़ पर करना था जो यह बात बत्री है ठीक है यह तो अगर पैरे से difference की बात करें तो dear student आप क्या काम करेंगे आप करेंगे यह difference लेंगे ऐसे A, B नहीं निकालेंगे सीधा difference में लेंगे consistency का और आप direct का उमीद करता हूँ आपको ये बात अच्छे से समझ में आ गई है और इसी बात को मद्दे नजर रखते हुए हम अगले पड़ाव के और चलते हैं अगले question पर चलते हैं और देखते हैं क्या है हमारे लिए नया question ठीक है तो देखो ज़रा हाँ अब बातों पर ह क्या कहता है question आप कहेंगे sir question में ये का गया है a b किसी भी work को कितने डाइम में कर सकती हैं आप कहेंगी क्या क्या बोला है six and eight days ठीक है sir a और b का बोला गया है six and eight days में कर सकते हैं मतलब बात का मतलब समझो a और b तो करेंगे करी रही है लेकिन अगर वो दोनों किस की सायता ले ले तो उसी work को करने में सर्फ तीन मिन लगए यह तो और अच्छी बात है तो यहां पर अब सी इंवल्व हो गया direct और indirect सी इंवल्व हो इतनी statement से हम पहले ये कहानी मुंते हैं क्या अगर कर रहा है तो उस work को कितने days में कर रहा है तो आप कहेंगे six days sir b अगर उसी work को कर रहा है तो सब कितने days लग रही है आप लिगा sir eight days ठीक है जी sir eight days लग गए और अगर a और b के साथ बच्चो कौन काम कर रहा है अगर तो कितने लग रहे है टाइम अब हम क्या करेंगे हम लेंगे इनका lcm ले दिजिए अब जो लेवल है आपका अब वह बेस्ते में थोड़ा सा उपर हो गया है आपका लेवल क्योंकि आपको मैंने time and work chapter पढ़ा दिया आपने उसके practice भी है और practice के साथ साथ आपको ये बात समझना आदी sir इस lcm वाले फंडे से हम ऊपर उचुके हैं और हम इस बात को समझ सकते हैं आसानी से कि ये lcm जो है उससे हम direct भी लिख सकते हैं बात को तो हमने lcm लिया तो lcm कितना आया आपको आपने का सर lcm 24 आया फिर क्या करेंगा lcm 24 आने के बाद हम लिखें सर इनके फिर तो आपने लिखा चैचोग 24 आठीए 24 और हाँ यहां पर आगया ठीक है यह जो मैंने ब्लू किलर में लिखा यह पिसलती है यह टोटल वर्क है और यह इनके द्वारा लिया गया समय ठीक है अब क्या कहता है वो वो कोशन में कह रह है तो मैंने अभी बताई बात किसी को भी जो हिस्सा मिलेगा किसी के भी जो पैसों में हिस्सा है जो वेजिस होगी वो उसकी अधार पर है तो यहां से तो मुझे सारी पता ही ने चलिए आजा हूँ जल्दी आओ इदर आओ यहां नजदीक बिलकुल देख मैं जरह यह रही अगर ए और बी की एफिजिंसी चार और तिन साथ है टीनों की मिलकर आठ है तो आप बताना ज़रा सी की एफिजिंसी वन नहीं होगी लगया पता बिलकुल सही वहीं बैठ यह बैठ गए चलो अब आगे चलते हैं बात को लेकर अब देखो हमने कहा सी की विजिंसी कितनी हो हो तो एक इफिजिंसी है टोटल टोटल कीतनी है एट इसमें ची का यससा बताओ सी तो आप दोडनी 16 आठ दोड़नी 16 ची कह हो तो यहीं से तू है तो हटाओ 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 और रख लिए option number कितना बोलो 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 option number एक कर लेते हैं चलो तसल्ली हो जाएगे मेरे दिल को कर लेते हैं यही सोच रहे हैं ना सर कर लो तू बच्चो आठ दूनी सोला कितने बचे दू आठ यह 24 और आठ एकन आठ हो गया तसल्ली लो जी यह रहा आठ अंसर आप लोगों के सामने और यह रहा प्रासेश आप जो यह नए टाइक पास्स में C involve हमने किया है जो है C involve किया इस discussion में इसमें आप देखेंगे कि कैसे क्यों कि एक बार नजर मारोज पर और धिहान से देखो कैसे हमने यह question कि है तकि आपको यह बात समझने में कोई तक्रीफ ना हो जो बात मैंने आपको हो यहां समझाई है थिए बोलो बात समझ में आ गई बोले बोले समझागी न कुन सा ओफशन था ये वाला ओप्शन चलो तो फिर नए कोश्चन की और चलते हैं नए कोश्चन की और चलें तो ठीक है यह पढ़ से क्या है कोश्चन नाः देखो जड़ा तो आपके क्योश्चन बुलकुल वैसा ही है जिसा आपने बताया अगर से हमने ऑप अभी पढ़ी है जिसा आपने बताया वैसी किया है तो सर चलो क्या बोला है वोलो डिखो कितना टाइम ले रहे करने में सोरी वाग को आपने काम से पहले हम अपने डाटा को निकाल लेते हैं चीजों को किसल सफें इस्सक्राइब को पाट यह को इस हैं और ये सारी बाते मैं यह इना बात समझना अ क्या है अ यहां से लेंगे मनें बताया आप अप लोग यहां यहां से LCM लेंगे तो कितना बने का 15, 12 और 5 LCM बता तो बताओ जल्दी से आपने कहा सर 60 कितना LCM बना साथ यहां तक बाठी के सर बिलकुल सही है सर अगर 60 LCM बना तो सर आप यह कर दो हमारे लिए इनके नहीं एफिसेंसी ओर लिए तो सर आगे का काम हम खुद कर लेगे चलो जी एफिसेंसी पर लिए आप लोग के लिए लेजिए बारा पंजे चेंज गिया था ऐसा जैसे हो गय आपको यह तो पता चल गया कि सी की इफिसेंसी कितनी है पांच पांच चार नों सी कितनी इफिसेंसी रखता है बोल दो बोल दो सी सर इफिसेंसी रखता है सी की इफिसेंसी होगी इन दोनों को जोड़ो इसमें से माइनस कर दो और आजएगा तीन बस हो गया काम यूं था हो गया हो गया चलू अब देखो सी का पूछा होगा कितना अच्छा की पूछा है सेख फॉछा ही निया हम तो प्रहभर्म historically किसी पूछा होगा पिछले वाडी इन्होंने तो एक कॉछ सेलिया कोई बात नहीं और देखिछ यह तो तो,960 में से हिस्सा देढ़ा? अगर नो सो साथ में से इस्सा दे जिए, तो तो कितने पैसे मिलेंगे इसको 400 रुपे मिलेंगे और अगर 400 रुपे मिलेंगे तो बता दो कौन सा ओप्शन होगा यह प्रक्षा मिलेंगे इसका क्रेक्ट यह समझ गई बच्चो बोले बाते किलिए रहे अच्छे तरीके से बात समझे ना हंजी बोलते रहो किलिए रहे चलुँ तो फिर अब हम और प्रैक्टिस करती हैं सर पहले question से हमें concept clear हुआ हलकी फुलकी किसी को दिक्कत रही सर दूसर question सर आपने बता दिया हमने बात विल्कुल fit है विल्कुल समझ में आ गई सर अब क्या है अब सर practice के लिए question है देखो तीन-चार phase में काम होता है समझत बात को मेरी तीन-चार phase में कैसे काम होता है सर तीन- है सला सजीए इस तरीकते से होता है सर तीन-चार phase में इसे काम होता है पहले लगा से चीजहसरी तीस ही क्योंकि हम अभी लर्न्निग phase पर है तो हम पहले क्या करेंगे कि चीजहों को सीखने में हम वैसे ही काम करेंगई जैसे हमें बता जाता है जैसे हमें guidance मिला हम नो वैसे काम के कोई बच्चा पहले पेज में सीखता है पैदा होते ही intelligent पैदा निया है सीखता है कहां से देखकर माता-पिता को आस्परोप्स को चीजे सी इंप्लिमेंट मिलाए यह इंप्लिमेंट चीजों को पहले कोईशन से सीखा अब सर्फ प्रैक्टिस होगी उसकी और वो प्रैक्टिस ही है जो अच्छा प्रैक्टिस पहले दो फेज तीसरे फेज प्रैक्टिस चलिए इस चीज को लेकर आगे बढ़ते हैं हम और इसी जाते हैं काशंग है यहां से और देख जेखा नहीं नहीं बाते क्या समझ में आती है क्या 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 कुश्चें बन रहे है हमारे पास त्या नहीं को देख प्रैक्षा का कि एक लिए एक आपया है कितने पैसे में से मिलना है 5950 में से 5950 में से बी को कितना शेयर देने से पहले आपको सर हम यह बताना होगा बी की इफिसेंसी कितनी है तब ही तो गर पाएंगे हमका आपने इतवात से गई सर सर पहले हम यह बताओ बी की इफिसेंसी कितनी है तब हम उसका सब्सक्राइब है तो निकालो चलो तो भी हमने का एक इतना पैसे कितना टाइम लगा रहा है यह लगा रहा है 63 आर्स वाली बाद यहां से डाख सर ए और सर तो 36 यहां से हम लेगे हम इनका सर LCM क्यालेंगे LCM लेते हैं अब LCM में तो इनका मल्टेपल डोनना थे मुश्किल हो जाएगा तो क्या तो इनमेंसे प्राइम नम्बर निकाल लिया 9 4 और 7 ठीक है यह इनका LCM से डिवाइड करने की कोशिस की LCM को इन नमबर से डिवाइ तो मुझे पता चला सर यहां पर तो आया अच्छा LCM से सर मैंने इसको डिवाइड करने की कोशिस की तो सर यहां पर आया सर पता चल गया जी इससे मुझे क्या पता मिला क्या सर मुझे बात समझ में आई मुझे समझ में आया कि सर बी की जो एफिसेंसी है ना वो 7-4 that is 3 कित अगर मैं इतने से माइनस कर दो तो बी रह जाएगा यही तो किया और कुछ नहीं बात नहीं जी सर नहीं बात नहीं थी तो चलो बी की पता चल गई क्या पुछा है शेयर ऑफ बी अब तो नहीं कोई दिक्कत आएगे सर हमें शेयर ऑफ बी निकालने में शेयर ऑफ बी का श तूटल कितनी है कितने में से पैसे देने है सर इतने में से कितने में में से 5950 में से कितने रुपीज में से 5950 में अब बताव हम यहाह糖 अगर देखे cancel out करें तो आप पहेंगे कि sir cancel out अगर हम करते हैं तो cancel out इससे करो इनको साथ सते साथ अठे 56 छीक है जी cancel out कर देंगे साथ किनका पुछा है शेर बी का पुछा है का बी का अच्छा साथ अठे 56 कितना आगया साथ अठे 56 कितना रह गया दो तीन चार बोलो तीन रहता है साथ तक रहेंगे पांच जीरो तो अब हमारे पास रहेंगे 3 इंटू 850 कितना आएगा multiply करो जरा 0 3 15 15 1 ठीक multiply कर रहें तीन पंचे 15 एक और तीन अठे 24 और एक पच्छीस तो कितने रुपे बन रहे है उसके तो आप कहेंगे 25 सो 50 रुपे बन रहे है सर तो बता दो कौन सा option है बोलो कौन सा option है यहां से यह रा सर option कौन सा option option number C option number C तो बताई यह बात हमज में आगे क्या जो यह बात हमने की है बहुत आसान सी बहतरी से जो concept आप लोगों सिखाया जा रहे हैं एक से बढ़कर एक लेवल की questions जो हम कर रहे हैं जिससे की हमारे वो लेवल भी तयार हो जाए जो वो टच कर सकते हैं और हम उन लेवल को छूले उनको भी practice करने जिनकी आने की संभावनाई हैं तो इन सभी संभावनाओं को देखते वे इन सभी चीजों को देखते वे आपके लिए इस राटा तयार किया गया है आप इसकी practice करें और अच्छी से बात को समझते चले ठीक है चलिए तो फिर चलते हैं आगे की और बातों को लेकर question को clear करते कैसे अब हमें बाते और समझनी हैं पिक ऐसी ही एक task है हमारे सामनी यह इसे भी आप समझने की कोशिस करें ठीक है अब यह task समने क्या है देखो क्रूशन में क्या का गया है question में का गया है कि ए कोई person है यह 27 hours में किसी भी work को complete कर सकता है working alone a can complete a work in 27 hours यदि यह अकेला काम करे तो किसी भी work को कितनी टाइम में complete कर रहेगा we can do it in 54 hours वी जो है इसको 54 hours में कर सकता है ठीक है जी c find the share of c आपको c का share बताना है if a b c get paid 4,320 रुपीस of completing a task in 12 hours बात समझना जब c a b c 12 गंटे में कर सकते हैं किसी भी काम को तीनों मिलकर तो इनको कितने पैसे मिलते हैं यहां पर तीनों के इसमें मिलते हैं 4,320 रुपे ऐसा question था जो बात अभी समझाए थी तो आप बिल्कुल वैसे करेंगे जैसे अभी आप लोग का समझाए गई कैसे करेंगे तो समझे देखा दिया सर करेंगे एक बारे में टास्क दी गई है 27 अपके जी सर बी के बारे में क्या टास्क दी गई है एक कंसे किसा कुश्टन से हमने बाती आपको लास्ट पुरानी बता देता हूं मैंने कहा था जो LCM होगा हमने यह लार्जर नमबर 54 मालने के बाद इसमें 27 होगा है थीक है 27 होगा हमे 27 किसे मिल अपना है नाइन से नो दिये 27 नौ इसमें आता है नो चिप चववण होता है 27 तो 27 में तो अल्रेडी है अब देखें ट्वयल किसमें है 12 किसमें है हुई है इसके अंदर 27 अब इस LCM से जो ये बात हमारे सामने आई हमने LCM निकाला क्या निकाला हमने इसका LCM बोलिए हमने इसका LCM आया है जो वो आया है इसको न हम यहां यहां यहीं से लिख लेते चलिए इसका LCM आया है 54 इंटू इसका LCM यह आने के बाद अब हमारा क्या काम है भूलो हमारा काम है सर करने का. एफिसंसी निकालने का. एफिसंसी निकाली से यहां एदिन, एफिसंसी मिए आपके किटने आई हाओ हमारा आई क्टने आएble тобой आजने जाएगा. देखे जड़ा आएगा 5. ju Lambda च मासे बाद आई हमारे पास और नंबर दाओ उदा ओगर 54 इंटू से डिवाइड कर लो च्छे से डिवाइड कर दो यह नो जो आया है यही तो अगर बात समझ में आ रही है तो देखे जरा अगर नहीं बात नहीं लिखी है तो देखो जरा इतना लिखने के करें बाद अब उसने क्या क्या है उसने काया कर चेयर का किजर बता हो कुटना हो तो सबसे पहले हमें C की के कण रिखन सिर दो यह अभी बात सब जाए आपको C की वीजॉंसी कितनी होगी basically C की efficiency होगी, A और B की efficiency अगर मिलागर 3 है, A, B, C की efficiency मिलागर 9 है, तो C कितनी efficiency रखता है, सर आप तो होगे सर 6 efficiency रखता है, C, अकिला, अब share of C बता दीजिए, अगर सर share of C बताना है हमें, तो क्या करो, C की efficiency अपोन total efficiency, ठीक है जी सर, C की efficiency अपोन total efficiency into total share, total share कितना था, ये रहा total share, कितना 4320, total share ये तो है, 4320, कितना मिल गया, तो करो divide, अगर divide हो जायता है, देखते ही रहा, 9 से कर divide करें, 9 चोग 36, 4, कितने रहेगे, 9 चोग 36, 7 रहेगे, और 9 अठे बात, तो basically हमें मिला, 6 into 480, कितना मिला, 6 into 480, कि 6 चोग 24, 6 चोग 24, जड़ा देखे, हम 3 से, 27 दूनी 54 ठीक है, 54 बात बिल्कुल ठीक है, आतक तो ये बात हाई है, share, C का share बताना है, हमें बात बिल्कुल क्लियर है, 1200 इसमें, C की efficiency है 6, total efficiency है 9, okay, C की efficiency 6, total efficiency 9, 6 बटे 9, 9 से divide किया, 9 चोग 36, 9 चोग 36, 4, कितने रहेगे, 7, 9, 8, 8, 8, 0, इसकी multiply कर लेते हैं, multiply कर लीजे, 0, 6, 8, 48, है कोई option में, एक लग रहा है, 6, 8, 48, कितने रहेगे, कितने, carry forward कितना हो गया, चार, और 6, 24, और 4, 28, तो basically हमारे पास कितना होगा, C का share, C का share होगा, 2880 रुपे, कितना होगा, 2880 रुपे, एक option हमें आपर, प्रेशन कर रहा है, कौम सा, ये वाला option है, इसे ही से बदल लीजिए, ये जो चीजे है ना, ये misprint जो हो रही है, ये टाइपिंग वाली, ये change कर लीजिए, कितना आएगा, इसे आप कर लीजिए, 2880 तो option जो है, हमारे पास, कौन सा, option number C, ये और D, ये हमारा correct answer हो जाएगा, option number D हमारे लिए correct answer हो जाएगा, ठीक है, चलिए, तो फिर नए question के और पढ़ते हैं, बात को लेकर, क्या है नए question में हमारे लिए, एक बार देखते हैं बातों को, हाँ, ये जो नए type की बात आई है, तो इसको एक बार देखते हैं, यहां से, क्या आया है नए type का, ये question, देखो, इसे बात को समझने से पहले आपको छोटी सी बात हैं समझनी हो, ठीक है, चलिए, मैं आपको यहां समझाता हूँ, ये बात हमने time and work में भी समझे थी, ये बात यहां भी समझ लेंगे, क्या है बात यह तरह समझनी कोशिश करना है, हमने कहां, ये मालेजिए total work है, ऐसे समझो, ये मालेजिए total work है, ये total work है, ठीक है, इसे हमने ऐसे हिस्सों में तोड़ लिया, चार हिस्सों में तोड़ लिया, चार हिस्सों में तोड़ने के बाद हम कह रहे हैं, इसका एक हिस्सा ये है, एक हिस्सा ये वाला हो जाएगा, एक हिस्सा ये वाला हो जाएगा, एक हिस्सा ये हो जाएगा, एक हिस्सा ये हो जाएगा, एक हिस्सा ये हो जाएगा, एक हिस् वह जो हिस्सा है नीचे जमीनियिटर में और जो हिश्सा में वह है वह लिखा छाथ कि लिए हम मानने हैं टोटल इससे कितनी है ? चार में से टोटल इससे में सा red जो है वो पार्ट एक है वैसे ही बच्चो बताना जरा अगर मैंने कहा कि जो यह yellow portion है यह yellow part है यह कितना है सर आप कहेंगे सर यह भी 1 by 4 है क्योंकि यह एक है केवल यह one part यह इतना हिस्चा केवल बन अब अगर हम इस बात को कुछ ऐसे mix करें ज आप बताओ बच्चो यह कितना है रैड और यल्लो पार्ट पो मिलाओ मतलब आप इन दोनों हिस्सों को मिलाकर बात करें इतना इससा बताओ आप इतना यह था तो आप इसको ऐसा कर लिजिए 1 by 4 प्लस 1 by 4 तो आपको सरी जो मिल जाएगा या 2 by 4 मिलेगा जिसे आप फर्दर क बच्चो चार इससे थे चार मेंसे मैं 2 की बात करना हूं तो चार मेंसे अगर इसे आप और करके लिखते हैं तो आप यह भी तो लिख सकते थे क्या लिख सकते थे टोटल एसर चार इससे हम कितने इससे की बात करें बच्चो एक दो दो इससों की बात करें तो चार मेंसे द चलिए मैं यहां से आप से पुछना चाहा है। रहीमीन हिस्सा कितना हों र्यड वाले के साथ। आप कहेंगे। सर रैड अगर कितना है रैड अगर है वन बाई फॉर तो बाकी हिस्सा कितना बचा होगा आप इनका रहें जो टोटल हूं वह लिख रिखोंगे काम। सर आप ऐसा ही करके हम यहां भी बता दीजी आपने से इतना इसता अगर आधा यह इसता इतना है तो यह कितना बचा है तो यह भी तो आधा ही बचा है यही बात अब कोशन आपको इसी फ्रेक्शन पर है बात अब जो रामकानी है सारी कोशन हों कि यह वो इसी फ्रेक्शन पर है देखना जरा किस तरीके से यह बात इक इस तरीके से नहीं है यह रहा कोशन जो में कोशन समझना है वो यह रहा पड़ो कोशन को उसने कहा है A and B do 3 by 5 part and the remaining work and the the remaining work is completed by C मतलब A और B ने 3 by 5 part complete कर दिया यहां से समझता कितना A और B जो है जो A और B है दोनों ने मिलकर 3 by 5 part इतना part work का complete कर दिया मतलब मतलब यह है सर आपने हमीं यह बात बताई कि जो यह नीचे वाले value होती है यह किसको represent करती है यह represent करती है टोटल और सर यह वाला जो हिस्सा होता है यह किसको represent करता है यह हिस्सा करता है present part किसको represent करता है present part को represent करता है खीक है जी अब अगर हमें सर remain part चाहिए तो remain के लिए सर आपने हमें बताया कि remain के लिए आप क्या करेंगे इनका difference सर 2 आजाएगा कितना आएगा सर 2 आएगा इनका difference ही त काम A और B ने कर दिया तो C के हिस्से में कितना है आप ही बता दो आप ही चोटी सी बात बच्चों वाली बात है आप बता देंगे अगर इसको मैं वैसे ही रिपरजेंट करूं जैसे यहां फ्रेक्शन में हम कर रहे हैं तो C कितना हिस्सा कंप्लीट करेगा 2 by 5 ठीक है 2 by 5 यानि के 5 में से 2 हिस्सा भी करेगा अगर इतना काम करेगा तो पैसे भी उतनी मिलेगे कोई व्यक्ति जितना काम करेगा तो पैसे उतनी तो दी जाएंगे अगर C जो है वो 2 by 5 पार्ट कर रहा है तो सर पैसे भी उतनी दोस्कों अगर आप पैसे उतनी ही दोगे तो किसके मिलेंगे कितने टोटल पैसे पाँच हजार हमने पाँच हजार का तू बाई फाइब दिया आपने इसे कैंसल आउट किया वन थाउजंड मल्टिप्लाई करोगे तू थाउजंड आ जाएगा और आपने का सर यही इसका बहत्रीन सा सॉलिशन और बहत्रीन सा आंसर ह क्या है,要ुप्شan नमबर क्या सीूज़िए, कौंसा रौप्षण नमबर, सीजा क्रेंटर करेंगे अब बाकिया कामप्रान यह हमने इसे छए हमने ने फैने उपिदेटि how inizible थी हमने ये बात सीकी क्या करेंगे अब इंपलिमेंट तक हाले हमने इसा हम आए रहें को चेज अगर हमने बात सीखने के बाद चलो तो अब हम इस पर करते हैं काम करें तो हम यहां से बात समझते हैं क्या बात समझते हैं हमने कहा है कि एक संडी मेंडी किसी बी वर्क का कितना इस्सा ठीक है सेंडी है एक बाई साब एक बाई साब है सेंडी और एक है मेंडी ठीक है सेंडी मेंडी किसी भी विवाग का एट बाई थाटीन वर्क कम्पेट कर लेते हैं एट बाई थाटीन वर्क कम्पेट किया रिमेन वर्क एंडी ने किया देखो क्या नाम रखें सेंडी मेंडी एंडी ये नाम रखे तो इसने पूछा कि तीनों को काम करने के कितनी पैसे मिलते हैं 2600 रुपे मिलते हैं और आप से पूछा गया कि एंडी का हिस्सा बता एंडी का तो पहले तो देखो कि सर एंडी ने काम कितना किया यह बता तो सर पहले एंडी ने कितना पा सर आपने पहले दिफरेंस लिया दोनुका डिफरेंस लिटेंस लिए यह अपने डिविटर था यह जो वैली थी, हो गया काम इतना तो अब किसका मिलना था इसको यह हिस्सा टोटल का कितना है है 26, 26 का मिलना है कितना 200 और multiply करोगे तो 1000 मिल गया तो answer कितना हो गया तो आपने का answer हो जाएगा 1000 कौन सा option option नमबर ऑप्शन नमबर ऑप्शन नमबर बताईए यहां तक बाते समझ रहे हैं बाते समझ में आ रही है बहुत अच्छे तरीक से क्लियर रहाती है अगर बाते समझ में आ रही है तो इस अध्याय को और आगे बढ़ाते हैं और अध्याय को आगे की स्रीज में लेकर चलते हैं और देखते हैं क्या है हमारे पास logic एक नया question और आगे है क्या हो सकता है question क्या हो सकता है और नया question इसका level देखो question क्या level हमें दिया गया है share पुछा गया है एबी सी के तीनों के share देखेजिए हम देखेजिए और आप भी बता देखेजिए पीसर तीनों के question के share क्या हो देखो question में क्या बोला समी पड़ो question में कहा कि A B C किसी work के लिए कितने पैसे चार्ज करते हैं उनको मिलते हैं 78,000 ठीक है A और C जो है उस total वक का कितना हिस्सा complete करते हैं ठीक है यहां लिख लिए अपकी बार A और C कितना हिस्सा complete करते हैं 7 by 13 काम किया इस तो देखो इस pair थे अगर बात देखेजिए चल्ब दूसरा लिख लिए कि बी और C बी और C कितना complete करते हैं तो आप 65 एट भाई 30 इतना हिस्ता में दिया परती एक का हिस्ता पूछे लिए हम सबसे पहले एक पियर को यूज्ज करके अगर यह देखें कि किसमे से कौन चाहाथ सकता है और C दिया पहले में तो यहांसे निकल सकता है जैसे हमने किया अगर मैं इसका डिफ्रेंस लिए लेूं यहां से इसके लिए लिखते है करते हुए इस वाले हिस्से से जो A है वो कितना आ सकता है तो आप गहेंगे सर A जो इससे आएगा था ए जो आएगा वो आएगा इन दोनों का difference 8 और 5 तेरा इन दोनों का difference difference कितना है 5 और सर ये numerator as it is, कुछ हमें तकलीफ नहीं है इतनी बात समझह में आ रहा है जैसे आपने आपको बताई है और हम सीख यह जास के हमें A मिल गया, B मिल गया, चाहो तो C निकालो, नहीं चाहो तो कोई दिक्रतकी बात नहीं इतने से काम चल जाए कैसे आओ जाओ आओ इधर आओ आओ देखो कैसे हमने का बी का जो शेयर होगा वो 6 by 13 होगा कितने का टोटल रुपीर देखो यह रहे है आपने का 7800 का 13 चिक यह ठंत 600 600 की FDA multiply में करेंगे तो बी का इसना कीतना है तो आप कहेंगे सर बी का जो इसना है वह है 36 रिक का इसना है 36 हो मैं सकता और यह यांन क्या सर्फ यह ओप्शेन नहीं हो सकता यह पैंटालेक्ट सो और यार भी यहां पर कितना है 50 दोनों में से कोई सब्सक्राइब देख लो एक इतने का होगा एक कहेंगे टूटल कितना है टूटल है सेवन्टी एट हंडर्ड यहां से आपने डिवाइड किया 600 600 की मल्टिप्लाइब इसमें करेंगे तो कितना आजएगा तीन हजार आजएगा आजएगा तीन हजार बोलो तीन हजार आजएगा तो इससे हमें यह बात पता चल गई कि कौन सा केवल और केवल आंसर हो सकता है वो सकता है ऑप्शन नमबर टे डी बी नहीं हो सकता कौन सा हो सकता है बच्चों ए हो सकता है डी बी नही हो सकता उमीद है आपको ये बात बिलकुल अच्छे से समझ में आ रही है क्या हमने किया कैसे इस लेवल के पुश्चन को हम दिल करते हैं और क्या नहीं चुकि हमने पहले रखी मीव हमने तयार की मीव और उसके उपर बनाया अब हमने यह मकान का यह है जो सर और चलते हैं चीजों को सीखते चले बढ़ते चले हैं ठीक है उ के मैं अभचो अब यहां से स्वीस over ओप शीन होते हैं और क्रांइव होते हैं और नहीं होते हैं वह समझते Coco ze काम चोड़ने की चीज्जा को बदलाव में लाना पड़ी हैं। हम सबसे पहले यह देखें कोश्टमें हमने देखा कि यह किसी व्रक को 16 डेस वे कर सकता है कम्लीट वी उसी व्रक को 20 डेस में कर सकता है यहां से पहले हमने जो डाटा था और निकाले A 16 days B 20 days मैं 80 LCM लोगा पहले यही तो सिखाया हमने आपको और यही आप लोगोंने सीखा दोनों के LCM इतना आ जाएगा 1650 यहाँ पर 80 LCM आ जाएगा 80 LCM आने के बाद हमने क्या बात सीखी हमने सीखा 1650 और 20 चोग 80 इतनी बात तो हमने सीख लेगा हमने कहा कि इस अकेला काम कर रहे हैं दोनों मिलकर ने करने गाम को अकेला काम रहे हैं केवल 12 days काम करता है कितने दिन काम करता है 12 days तो आप इससे मिले जाओं तो इस तरीक से कर लो तो ये लिखे लो पहले efficiency, ये हमने लिखी efficiency, efficiency के आदार पर, अब आप ये कह सकते हैं, efficiency आपने लिखी, ये A था, ये B था, आपने, मैं आपके दो तरीगे बटाता हूँ, पहले ये समझो बात, फिर एक और बताता हूँ, आपने आपका देखा, कि A की efficiency इतनी है, 5, B की efficiency कितन भे-जार कर रहा है 12 तूं इसे ऐसे लिखो दूसरे उससे लिखने हैं ना इसा लिखने किया आपको यहाँ कितने काम किया रहा- 그래도 क्या आपको यहां यह पता है कि यह बी धिटने काम नहीं पता ना कि उसने कि काम से को बी करता है अखेला उसके बाद छोड़ने के अब इस concept के अंदर यहां पर अधिया देखना हो गहूं में कितने दिन काम कर रहा है हमें क्या देखना होगाा हमें देखना होगा विश्वरी दिन काम कर रहा है थो आप शुरी उनिट्ट वुण किया जातए उर machine कंवlist किन देखनी अगर टोटल वर्क असी है तो बी ने कितना वक किया होगा बी ने वक किया होगा असी माइनस का साथ तो बी के इस्से में कितना वर्क आया होगा के वल करने के लिए सर वी इस यूनिट वर्क आया होगा बी के इस्से में काम करने के लिए है बी के डेस तो आप कहेंगे बी के डेस कितने होगे तो बी के डेस होगे 20 अपोन 4 तो बी ने जो है वो 5 डेस काम किया है कितने डेस काम किया है 5 डेस काम किया है तो हम यहाँ पर इसके लिए क्या लिख देते हैं यहाँ पर लिख देते हैं हम इनकी multiply कर दे और अगर multiply करें तो 1250, ठीक है, यहां से देखें पांचों, 20 यह करें, तो यहां से कितना आजएगा, 3 और 1, कितना आएगा, तो आपने कहा, सर यहां से आएगा, हमें मिलेगा, तो यहां आप लिखेंगे, अगर आप लिखें, तो share of A कितना होगा, 3 और 4, 3 हिससा इतना, total कितना, 4, 3 बटे, 4, कितने का, कहां लिखावा, देखो जड़ा, 2000 का, कितने का, 2000 का, अगर 2000 के साब से देखें, तो इसे divide के आपने कितना आजएगा, 1500 आजएगा, और यह हिससा किसका है, तो आपने बताया, सर यह हिससा है, A का, अगर A का हिससा 1500 है, कोशन में आ देखो लिखावा है, यह रहा, कोशन में आ लिखावा है, कि अगर A को 1500 मिलते हैं, तो B को कितने मिलेंगे, 500 यह तो थी बात इसकी conceptual, जो मैंने आपको अभी बात समझाई, ठीक है, समझा दी, इसके हमें क्या कर गया था, A 16 दिन, इसे तो बोलें, देखना है, A 16, B 20, क्या कहा, A 16, B 20, तो एक दिन का काम कितना होगा, is one day work, A का, एक दिन का काम कितना होगा, एक एक दिन का काम होगा इसका थी कर देती है टोटल का उल्टा कर लेती है तो एक दिन का काम कितना होगा एक दिन का काम होगा one by काम किया है तो 12 days का कितना काम होगा 12S2 by 16 यह कितना यह कितना आया जब आप इसे सिंप्लिफाइब करेंगे एक दिन का काम निकाला सर अपने पहले हमने देखा कि अब याद करो अभी थोड़े पहले मने बचाया था आदी गंटे पहले बनलता था जो व्यक्ति जैसे काम करेगा उसको उसी हिसाब से पैसे एने थी वाइफ पोर वर्क है उसको उतने पैसे मिलेंगे दे दू उतने पैसे कितने तोटल दो जार थे अगर दोजार का थी वाइफ ओर निकालेंगे तो कितना हिस्सा मिलेगा एको एको मिलेंगे पंद्रसो रुपे अगर एको पंद्रसो रुपे मिल रहे हैं तो शेयर ऑफ बी कितना होगा तोटल